आकाशवाणी मध्यप्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। अट्ठारहवीं लोकसभा के चुनाव के लिए आज वोटों की गिनती जारी है। लोकसभा की पांच सीटों में से एनडीए ने अब तक एक सीट जीती है और दो सीट पर आगे हैं। आईएनडीआई गठबंधन 225 पर आगे है। अन्य दल 20 सीटों पर आगे चल रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी दो सीटों पर जबकि कांग्रेस चौरानवे सीटों पर बढ़त बनाए हुए है। सबसे ज्यादा चौंकाने वाले परिणाम उत्तर प्रदेश से आ रहे हैं। यहां की 80 में से 35 पर एनडीए और 44 पर इंडी गठबंधन आगे चल रहे हैं। यहां भाजपा को चौंतीस सीट मिल रही है जबकि समाजवादी पार्टी 35 सीटों पर आगे है। कांग्रेस को भी यहां सात सीटें मिल रही हैं। राजस्थान में भाजपा को चौदह सीटों पर और कांग्रेस आठ सीटों पर आगे है। महाराष्ट्र में बीस सीटों एनडीए और सत्ताईस पर इंडी गठबंधन आगे है। बिहार में एनडीए चौंतीस और इंडी गठबंधन चार सीटों पर आगे है। वहीं कर्नाटक में एनडीए अट्ठारह और कांग्रेस को दस सीटें मिलती दिख रही हैं। दिल्ली की सातों सीटों पर भाजपा आगे है। हिमाचल की चार और उत्तराखंड की पांच सीटों पर बीजेपी आगे है। ओडिशा में भी बीजेपी उन्नीस सीटों पर आगे है, जबकि सत्तारूढ़ बीजेडी केवल एक सीट पर आगे चल रही है। पश्चिम बंगाल में टीएमसी इकतीस और भाजपा दस सीटों पर आगे है। छत्तीसगढ़ की ग्यारह सीटों में से दस पर भाजपा और एक पर कांग्रेस आगे है। गुजरात की छब्बीस में से एक सीट भाजपा पहले ही जीत चुकी है। शेष पच्चीस में से भाजपा चौबीस पर और कांग्रेस एक पर आगे है। हरियाणा की दस में से चार पर भाजपा और छह पर कांग्रेस आगे है। प्रदेश की सभी उनतीस सीटों पर भाजपा बढ़त बनाए हुए है। इंदौर सीट पर शंकर लालवानी आठ लाख अट्ठासी हजार से अधिक मतों से आगे हैं। वहीं विदिशा सीट से पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चार लाख सत्तासी हजार मतों से आगे हैं। गुना से केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया तीन लाख बयासी हजार मतों से बढ़त बनाए हुए हैं। राजगढ़ सीट पर कांग्रेस के दिग्विजय सिंह पचास हजार मतों से पीछे चल रहे हैं। मुरैना से शिवमंगल सिंह तोमर इकतीस हजार पांच सौ से अधिक मतों जबकि भिंड से संध्या राय आगे हैं। भोपाल से आलोक शर्मा एक लाख छियालीस हजार छह सौ से अधिक वोटों से बढ़त बनाए हुए हैं। ग्वालियर से भरत सिंह कुशवाहा पैंतालीस हजार अट्ठावन वोटों से आगे हैं। सागर में डॉक्टर लता वानखेड़े दो लाख छियासठ हजार आठ सौ इक्कीस वोटों से आगे हैं। टीकमगढ़ से डॉक्टर वीरेंद्र कुमार तीन लाख सत्ताईस हजार आठ सौ पंचानवे वोटों से आगे हैं। दमोह से राहुल गांधी लोधी दो लाख इकतीस हजार नौ सौ तिरपन वोटों से आगे हैं। खजुराहो से विष्णु दत्त शर्मा तीन लाख पिछहत्तर हजार छह सौ चौदह वोटों से आगे हैं। सतना से गणेश सिंह चालीस हजार एक सौ तेरह वोटों से आगे हैं। रीवा से जनार्दन मिश्रा इक्यानवे हजार सात सौ तिरानवे वोटों से आगे हैं। सीधी से डॉक्टर राजेश मिश्रा नब्बे हजार चार सौ इकसठ वोटों से आगे हैं। शहडोल से श्रीमती हिमाद्री सिंह दो लाख बावन हजार एक सौ छह वोटों से आगे हैं। जबलपुर से आशीष दुबे दो लाख दो हजार पाँच सौ इकतालीस वोटों से आगे हैं। मंडला से फग्गन सिंह कुलस्ते छिहत्तर हजार एक सौ सैंतीस वोटों से आगे हैं। बालाघाट से भारती पारधी एक लाख तैंतीस हजार तिरपन वोटों से आगे हैं। छिंदवाड़ा से बंटी विवेक साहू साठ हजार सात सौ सैंतीस वोटों से आगे हैं। होशंगाबाद से दर्शन सिंह सिंह चौधरी दो लाख अठहत्तर हजार दो सौ सैंतालीस वोटों से आगे हैं। देवास से महेंद्र सिंह सोलंकी तीन लाख बयालीस हजार दो सौ छत्तीस वोटों से आगे हैं। उज्जैन से अनिल फिरोजिया एक लाख अठहत्तर हजार चार सौ वोटों से आगे हैं। मंदसौर से सुधीर गुप्ता दो लाख पैंतीस हजार आठ सौ छह वोटों से आगे हैं। रतलाम से अनीता नागर सिंह चौहान एक लाख बहत्तर हजार चार सौ चौवन वोटों से आगे हैं। धार से सावित्री ठाकुर एक लाख अड़तालीस हजार आठ सौ अट्ठावन वोटों से आगे हैं। खरगोन से गजेंद्र सिंह पटेल एक लाख चौदह हजार पाँच सौ इकहत्तर वोटों से आगे हैं। खंडवा से ज्ञानेश्वर पाटिल एक लाख अड़सठ हजार उनचास वोटों से आगे हैं। बैतूल से दुर्गादास उइके तीन लाख दो हजार इकतीस वोटों से आगे हैं। लोकसभा चुनाव परिणाम में इंदौर में नोटा यानी नन ऑफ द अबव ने नया रिकॉर्ड बना लिया है। देश के चुनावी इतिहास में पहली बार नोटा को इतने ज्यादा वोट मिले हैं। अब तक की जानकारी के मुताबिक नोटा को एक लाख नब्बे हजार से अधिक वोट मिल चुके हैं। दरअसल इंदौर में कांग्रेस के लोकसभा प्रत्याशी अक्षय कांति बम ने चुनाव से ठीक पहले नामांकन वापस ले लिया था। इस वजह से कांग्रेस इंदौर में चुनाव नहीं लड़ पाई। कांग्रेस ने जनता से अपील की थी कि नोटा पर वोट दे और अपना विरोध दर्ज कराएं। अभी तक देश में सबसे ज्यादा नोटा का रिकॉर्ड फिलहाल बिहार के गोपालगंज के नाम है। वर्ष 2019 के चुनाव में यहां इक्यावन हजार छह सौ साठ नोटा पड़े थे। इंदौर में तेरह मई को हुए मतदान में कुल पच्चीस लाख सत्ताईस हजार मतदाताओं में से इकसठ दशमलव सात पांच प्रतिशत लोगों ने वोट डाला था। इस सीट पर कुल चौदह उम्मीदवार मैदान में हैं। भारतीय जनता पार्टी के महासचिव तरुण चुग ने विश्वास व्यक्त किया है कि भाजपा के नेतृत्व में एनडीए सत्ता में बना रहेगा। नईदिल्ली में आकाशवाणी समाचार से बातचीत में उन्होंने कहा कि मतगणना पूरी होने पर भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से विजयी रहेगी। कांग्रेस नेता रागिनी नायक ने कहा है कि INDIA गठबंधन अधिक सीटें जीतेगा और लोकसभा चुनाव में विजयी रहेगा। अब इस बुलेटिन में राना शाहिद को दीजिए इजाजत। नमस्कार।